Hello guys and welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में जो है आगे के अकाउंटिंग टर्म्स को कंटिन्यू करेंगे। तो पहला टर्म जो हमारा आता है वो है Expenditure. बेसिकली Expenditure क्या होता है, कोई भी ऐसा खर्चा हम कर रहे हैं किसी एसेट को या गुड एंड सर्विस को एक्वायर करने के लिए जो आगे हमारी जो है कंपनी को बेनिफिट करेगा, तो वो खर्चा एसेट को खरीदने का, एक्वायर करने का, प्रॉपर्टी को अपने नाम कराने का, बेसिकली तो कोई भी जो ऐसा खर्चा आता है उसको हम प्रेफर करते हैं एज एन Expenditure. अब Expenditure तीन तरीके का हो सकता है, it can be capital, revenue या डेफर्ड Revenue. कैपिटल Expenditure वो Expenditure होता है जो हम बेसिकली लॉन्ग टर्म एसेट्स यानी फिक्स्ड एसेट्स पे करते हैं, जैसे purchase of building, plant and machinery, furniture etcetera. Revenue Expenditure वो Expenditure होता है जो एक ही अकाउंटिंग पीरियड में यानी वन फाइनेंशियल ईयर में ही एक कंपनी को जो है फ़ायदा करा देता है। छोटे छोटे खर्चे होते हैं जो बेसिकली, और वो सारे Profit and Loss account में हम दिखाते हैं। उससे हम कंपनी की अभी की एग्जिस्टिंग कैपेसिटी को जो है मेंटेन कर सकते हैं। कैपिटल Expenditure से हम कंपनी की फ्यूचर अर्निंग कैपेसिटी को बेसिकली इंक्रीज करते हैं। ठीक है, फिर आता है deferred Revenue Expenditure. Deferred Revenue Expenditure एक ऐसा Expenditure होता है कि जिसका फ़ायदा हमें, खर्चा तो हमें अभी करना पड़ता है पर उसका फ़ायदा हमें फ्यूचर में अराउंड तीन से सात साल के अंदर या तीन से पाँच साल में मिलता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, जैसे हमने दो लाख रुपए एडवर्टाइजमेंट में खर्चे हैं चार साल के लिए, ठीक है, तो हर महीने हम पचास हज़ार रुपये दिखाते हैं अभी का प्रेजेंट Expenditure की तरह। हम दो लाख पूरा नहीं दिखाएँगे Expenditure की तरह, क्योंकि उससे बेनिफिट हमें फ्यूचर में मिल रहा है या फ्यूचर में भी हम एडवर्टाइजमेंट में उसके शेयर से पैसे पैसे खर्च रहे हैं, तो इसलिए हम पचास हज़ार रुपये चार सालों में क्लासीफाई करके दिखा देते हैं और इसीलिए इसको डेफर्ड Revenue Expenditure कहा जाता है। उसके बाद आते हैं capital and revenue receipts. Capital and revenue receipts basically क्या होती हैं, ये ऐसी रेसीट्स होती हैं जो हमें कैपिटल रेसीट्स हो गई, हमें लॉन्ग टर्म की चीज़ों से जो भी बेनिफिट मिल रहा है, जो भी Revenue हो रहा है, जैसे हमारा फिक्स्ड एसेट बिक गया या हमने किसी को लोन दे रखा था, उन्होंने हमें वो लोन रिटर्न कर दिया, तो लॉन्ग टर्म में जो हमें बेनिफिट करते हैं वो चीज़ें आ जाती है हमारी एज एन कैपिटल रेसीट्स। ठीक है, और Revenue receipts क्या हो गई, छोटे छोटे खर्चे, जैसे हमने अपना फ्लैट में या हमारी बिल्डिंग में हमने एक एरिया किसी को रेंट पे दिया है तो वो रेंट आता है हमें, या कोई हमें कमीशन या फीस पे कर रहा है, वो सारे हमारे रेसीट्स हो गए। हमने किसी को लोन दे रखा है, उस पर हमें इंटरेस्ट मिल रहा है, तो वो सारे Revenue receipts के अंदर आते हैं। ठीक है, जो कैपिटल रेसीट्स होते हैं वो बैलेंस शीट में दिखाए जाते हैं और जो Revenue receipts होते हैं वो ट्रेडिंग और Profit and Loss में दिखाए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा Profit और Loss। Profit क्या हुआ? बेसिकली हमारे Expenditure यानी खर्चे कम हो रहे हैं और अर्निंग यानी Revenue हमारा ज़्यादा हो रहा है, तो हमें क्या होगा, फर्म को Profit होगा। सिमिलरली Loss, Loss क्या होगा? Loss बेसिकली दो तरीके का हो सकता है। एक तो ये हो सकता है कि हमारे खर्चे हमारी अर्निंग से ज़्यादा हो रहे हैं तो एक कंपनी को Loss हो सकता है, या किसी अलग रीजंस की वजह से भी एक ऑर्गेनाइजेशन Loss फेस कर सकती है, जैसे चोरी हो गई, एक्सीडेंट हो गया, अर्थक्वेक से बिल्डिंग को कुछ हार्म हो गया, आग लग गई, ये चीज़ें भी एक फर्म के लिए Loss कंसिडर करी जाती है। उसके बाद आते हैं हम गेन। गेन होता है कोई भी फ़ायदा, मॉनेटरी बेनिफिट या Profit या एडवांटेज हमें हुआ है किसी भी ट्रांजैक्शन से या इवेंट से, उसको हम गेन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी ने एक ट्रांजैक्शन करी, एक 10 लाख की बिल्डिंग जो है उन्होंने 12 लाख रुपए में बेच दी, तो 2 लाख रुपए क्या हुआ, gain on sale of building. ठीक है, या winning a court case. Court cases में क्या होता है, एक कोर्ट केस जीतते हैं अगर हम तो हमें पैसे मिलते हैं, तो वो कंपनी के लिए क्या हो जाता है, गेन हो जाता है। ठीक है, अब हम आते हैं परचेज या परचेज रिटर्न। अब परचेज और परचेज रिटर्न में जो है इसमें कैश और क्रेडिट दोनों की ट्रांजैक्शंस इंक्लूड होती हैं, लेकिन परचेज ऑफ गुड्स को परचेज तभी माना जाता है जब हम उस चीज़ की परचेज कर रहे हैं जिसमें एक बिजनेस काम करता है। फॉर एग्जाम्पल, रजनी का क्या है, एक क्लोथ का बिजनेस है, तो उन्होंने क्लोथ्स खरीदी आगे फ्यूचर में बेचने के लिए, तब हम उसे परचेज करेंगे। लेकिन रजनी को अपने ऑफिस में फर्नीचर या टेबल की ज़रूरत थी, तो वो फर्नीचर उन्होंने खरीदा है, तब हम उसको परचेज नहीं कहेंगे। क्यों? क्योंकि वो आगे बेचने या कंपनी को आगे फ़ायदा कराने के लिए नहीं खरीदा गया है। ठीक है, और परचेज गुड्स को जब हम रिटर्न कर देते हैं तो उन्हें हम बोल देते हैं परचेज रिटर्न्स या रिटर्न्स आउटवर्ड्स, क्योंकि हमारा सामान बाहर जा रहा है तो रिटर्न आउटवर्ड्स। ठीक, अब आता है सेल्स या सेल्स रिटर्न। सेल्स हो गया कि हमने एक पर्टिकुलर चीज़ को बेचा है, तो पहले उस प्रोडक्ट की या उस गुड की सर्विस की ओनरशिप किसके पास थी, हमारे पास थी। अब वो ओनरशिप हमने क्या करी है, आगे ट्रांसफ़र कर दिया है, हमने किसी और को वो सामान दे दिया है, तो अब वो ओनरशिप मेरी नहीं रही, वो ओनरशिप उस बंदे की हो गई। फॉर एग्जाम्पल, योगेश ने एक कंप्यूटर बेचा है ट्विंकल को, तो पहले योगेश का कंप्यूटर था, उसकी ओनरशिप किसके पास थी, योगेश के पास। जैसे ही वो ट्विंकल के पास आया तो साथ में आइटम के साथ ओनरशिप भी किसकी हो गई, ट्विंकल की हो गई। और बदले में ट्विंकल ने क्या दिया, उस कंप्यूटर को खरीदने के लिए पैसा दिया योगेश को। ठीक है, अब यही गुड्स खरीदे हुए मैं रिटर्न, जस्ट इन केस मैं यही गुड मैंने कंप्यूटर खरीदा था, अब मैं वापस बेच रही हूँ या वापस रिटर्न कर रही हूँ योगेश को, तो उसको हम बोलते हैं सेल्स रिटर्न। ठीक है, अब मैं दे रही हूँ वापस तो मेरे पास क्या आ रहा है, रिटर्न वो वापस चला जाएगा उस बंदे के पास, तो इसलिए उसको बोलते हैं रिटर्न इनवर्ड्स। ठीक, अब आते हैं Stock और stock in trade. Stock refers to those goods जो कंपनी खरीदती है आगे रीसेल करने के लिए। ठीक है, Stock में हम बस दो ही चीज़ें क्लासीफाई करते हैं, या तो ओपनिंग Stock हो गया या क्लोजिंग Stock हो गया। ओपनिंग Stock वो Stock होता है जो कंपनी के पास फाइनेंशियल ईयर की स्टार्टिंग में होता है, और क्लोजिंग Stock वो होता है जो कंपनी के पास फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने के या अकाउंटिंग पीरियड के एंड होने के बाद Stock बचा होता है, that is closing Stock. अब एक चीज़ आती है Inventory. Inventory भी होता तो Stock ही है एक तरीके से, पर इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। जैसे कि अगर कोई रॉ मटेरियल है कंपनी के पास जिससे वो अपना प्रोडक्ट आगे बनाएँगे, वो हो जाता है Inventory of raw material. Work in progress क्या हो गया, सेमी फिनिश्ड गुड, गुड अभी आधा बना है पूरा नहीं बना है, वो भी कंपनी के लिए क्या कहलाती है, Inventory in work in progress. ठीक है, फिर फिनिश्ड गुड्स, गुड्स पूरा बन के तैयार है पर अभी बिका नहीं है, कंपनी के पास ही है, तो उसको बोलते हैं Inventory of finished goods. अब आता है stock in trade. Stock in trade क्या हो गया, वो Stock जो कंपनी ने खरीदा है रीसेलिंग के लिए, अभी हमने पीछे पढ़ा था, तो वो हो गया Inventory of stock in trade. तो कंपनी के पास अलग-अलग तरीके की Inventory होती है, पर अगर हम Stock की बात करें तो बस ओपनिंग Stock काउंट किया जाता है या क्लोजिंग Stock काउंट किया जाता है। ठीक है, आज की वीडियो में गाइस इतना ही। अगर आपको थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो don't forget to like, share and subscribe, and thank you so much for watching.